हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम लोग यूनिट वन जो कि इंट्रोडक्शन है हमारा, हम उसको कंटिन्यू करने वाले हैं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने मीनिंग ऑफ Economics को डिस्कस किया था, साथ ही साथ Economics के डेफिनेशंस के बारे में भी जाना और डेफिनेशंस ऑफ Economics को हम लोगों ने चार कैटेगरी में डिवाइड करके डिस्कस किया था। आज की क्लास में हम उसी से रिलेटेड Economics के अंदर ही कुछ बेसिक टर्म्स जो हम यूज़ करते हैं Economics में, जैसे कि स्कैरसिटी क्या होती है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम से हम क्या समझते हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ से हम क्या समझते हैं, इनके बारे में जानेंगे। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। और आज का क्लास हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे स्कैरसिटी के मीनिंग से। स्कैरसिटी का मतलब क्या है, हम ये बात डिस्कस करते हैं। तो जब हम स्कैरसिटी की बात करते हैं तो इसका मतलब हो गया कमी, ठीक है, इसका मतलब होता है कमी। अब कमी का मतलब क्या हुआ? कमी तो ठीक है, हिंदी मतलब हुआ, लेकिन स्कैरसिटी का मतलब क्या हो गया? तो देखो, हमारे डेली लाइफ में स्कैरसिटी का मतलब हम समझेंगे shortage of a certain commodity. अगर हम डेली लाइफ की बात कर रहे हैं, जनरल सेंस में मीनिंग की बात करें, तो स्कैरसिटी का मतलब हो गया शॉर्टेज ऑफ कमोडिटी। वस्तुओं की कमी को हम स्कैरसिटी बोलेंगे, दुर्लभता बोलेंगे। लेकिन अगर हम अर्थशास्त्र में बात करें, Economics में बात करें कि Economics में स्कैरसिटी का मतलब क्या है, तो Economics में स्कैरसिटी का मतलब हो जाता है limitation of supply of a commodity. देखो, जनरल सेंस में अगर हम बात कर रहे हैं, मैं यहाँ पे लिखती जाती हूँ, अगर हम जनरल सेंस में स्कैरसिटी का मतलब समझें तो इसका मतलब सिंपल हो जाता है शॉर्टेज ऑफ कमोडिटी, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं Economics में अर्थशास्त्र की परिभाषा क्या हो सकती है अर्थशास्त्र में, तो Economics में स्कैरसिटी का मतलब हो जाएगा limitation लिमिटेशन ऑफ क्या का लिमिटेशन? तो limitations of supply of a product, किसी एक वस्तु का सप्लाई लिमिटेड हो जाना in comparison to demand of the product. कोई वस्तु है और उसका जितना डिमांड है, अगर डिमांड की तुलना में सप्लाई लिमिटेड हो जाए, सप्लाई सीमित हो जाए, कम हो जाए, तो इसी लिमिटेशन ऑफ सप्लाई को हम Economics में स्कैरसिटी के नाम से समझेंगे। तो स्कैरसिटी का मतलब Economics के सेंस में अलग है। Economics में स्कैरसिटी का मतलब होता है कि जो डिमांड है रिसोर्सेज का, यहाँ पे प्रोडक्ट की जगह पर अगर डिमांड बोलें तो भी चलेगा, अगर प्रोडक्ट की जगह पर रिसोर्स बोलें तो चल जाएगा। कैसे? तो जब हम स्कैरसिटी की बात करते हैं तो स्कैरसिटी का मतलब यहाँ पे हो जाएगा कि जब रिसोर्सेज की मांग ज़्यादा हो, अगर रिसोर्सेज की मांग अधिक है और उसके कंपैरिजन में जब सप्लाई ऑफ रिसोर्सेज कम है, संसाधनों की आपूर्ति कम है और उसकी मांग अधिक है, तो इसे ही हम कहेंगे क्या? स्कैरसिटी। यही है स्कैरसिटी का मतलब। तो हमारे पास, जैसे इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझो कि हमारे पास पैसों की कमी है, ठीक है, पैसे हैं हमारे पास लेकिन जितने चाहिए उससे कम है। तो जितने की मांग है हमारे पास पैसों की, जितना हम डिमांड कर रहे हैं पैसों का, उतने पैसे हमारे पास है नहीं। तो उस स्थिति को हम कहेंगे कि पैसे हमारे पास क्या हैं, स्कैर्स हैं। उस सिचुएशन में हम कहते हैं कि मनी या रिसोर्सेज, अगर रिसोर्सेज का मतलब हम यहाँ पे पैसा मीन कर रहे हैं तो उसकी हमारे पास कमी होती है। सेम Economics का, Economics में हम स्कैरसिटी के बारे में जानते हैं। स्कैरसिटी का मतलब हो गया limitations of resources in comparison to demand of resources. साधनों की ज़रूरत है हमें कुछ ज़्यादा ही, लेकिन उसकी तुलना में उसका जो सप्लाई है वो कम होना, this is called scarcity. अब चलिए, स्कैरसिटी का मतलब हो गया। अब क्योंकि स्कैरसिटी है तो इसी से रिलेट करके हम पढ़ेंगे अपने नए टॉ-, अगले टॉपिक को, और वो होगा Economic problem. देखिए, कमी है इसलिए प्रॉब्लम है हमारे पास। अब ये प्रॉब्लम है क्या, तो ये समझ लें। और ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम किसी देश की समस्या नहीं है, ये हर एक व्यक्ति की समस्या है, ये हर एक इंडिविजुअल की समस्या है। और जब हम इन सारे लोगों की समस्या को मिला देते हैं तब जा कर के ये देश की समस्या बनाती है। तो सबसे पहले तो यही जान लें भाई कि ये है क्या। तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम को आप डिफाइन कर सकते हो, it refers to the problem of making choice in presence of scarcity. What is economic problem? तो economic problem is the problem of making choice. Economic problem का मतलब हो गया वो समस्या जो किससे संबंधित है, चॉइस करने से संबंधित है, सिलेक्शन करने से संबंधित है। ये चॉइस हमें कब करना पड़ता है, तो जब संसाधनों की हमारे पास कमी होती है, in the presence of scarcity जब हमको चॉइस करना पड़ता है, तो जो प्रॉब्लम हमें चुनने में आती है, जो समस्या हमें चुनाव करने में आती है, हम उसी समस्या को इकोनॉमिक प्रॉब्लम कहेंगे। इकोनॉमिक प्रॉब्लम को ज़रा सा और डिटेल में समझें तो देखिए, अच्छा ये तो हो गया इकोनॉमिक प्रॉब्लम। जैसे कि मान लो कि आपके पास सौ रुपये ही हैं, इस सौ रुपये से आपकी इच्छाएँ अनंत हैं, लेकिन उन अनंत इच्छाओं में हम कुछ इच्छा को चुन लेते हैं। जैसे कि आपको एक पेन परचेज करना है, आपको दो कॉपी परचेज करनी थी, आपको बुक भी चाहिए था, आप चॉकलेट खरीदना चाहते थे, आपको आइसक्रीम भी खाने की इच्छा थी और आप मूवी देखना भी चाहते थे। तो अगर हमने देखा तो यहाँ पर अगर हम अपने रिसोर्स की बात करें तो वो सीमित है भाई, काफ़ी सीमित है और मात्र है सौ रुपये। ये हमारा रिसोर्स हो गया, साधन हो गया, जिसका इस्तेमाल करके हम अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकते हैं। लेकिन अगर हम अपनी इच्छाओं की बात करें तो वो बड़ी ज़्यादा है, असीमित है। हम इस सौ रुपये, इस लिमिटेड पैसे से अपनी तमाम इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाएँगे। इस स्थिति में हमें चुनना पड़ेगा, या तो पेन खरीदें, या तो कॉपी ले लें, या तो किताब, या फिर चॉकलेट, या आइसक्रीम, या मूवी। देखिए, सबको तो नहीं कर सकते हैं पूरा, इन सब में से तो कोई एक चुनना ही पड़ेगा। मान लीजिए कि हमने चुन लिया कि हम किताब खरीदेंगे, हमने चुना कि हम किताब खरीदेंगे। अब ये जो हमने चुना है किताब को, दिस इज़ कॉल्ड चॉइस। ये हमारा सिलेक्शन हुआ, ये हमने चॉइस किया। ये चॉइस आपने कैसे किया? इतनी सारी इच्छाएँ थी, इनमें से आप किताब ही लोगे, आपको किताब ही खरीदना है, इस बात का सिलेक्शन आपने कैसे किया? तो ये जो प्रोसेस हुआ चॉइस करने का, in the situation of scarcity, कमी थी ना, पैसे कम थे, सबको नहीं कर सकते थे पूरा, तो सब में से देखना पड़ा कि भाई सबसे ज़रूरी क्या है। तो समझ में आया कि सबसे ज़रूरी किताब है, पढ़ लेते हैं पहले, कमा पहले पढ़ लेते हैं, जॉब ले लेते हैं, कमाने के बाद अपनी बाकी की इच्छाओं को भी एक एक करके पूरा कर लिया जाएगा। तो यहाँ पे जो हमने सिलेक्शन किया है, चॉइस किया है, इसी चॉइस, इसी चुनने की समस्या को हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम कहते हैं। इसी चॉइस करने को हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम कहते हैं। और ये समस्या है, ये तो यहाँ पे मैंने आपको नॉर्मल एक एग्जाम्पल से समझाया है। सेम अगर हम कंज्यूमर की बात करें तो कंज्यूमर को अपने बहुत तरह के गुड्स, ये कंज्यूमर का एग्जाम्पल था कि एक व्यक्ति है, उसके पास रिसोर्स सीमित है और इच्छाएँ बहुत ज़्यादा चीज़ों की है, तो वो किसका कंजम्पशन करे जिससे उसका सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम हो सके। तो कंज्यूमर के केस में उसने बुक यहाँ पे परचेज़ किया ताकि उसको सेटिस्फैक्शन के तौर पे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिल सके। अगर यहाँ पर कोई प्रोड्यूसर होते तो वो उस तरह के गुड्स को चुनते जिसको बनाकर उनका प्रॉफिट मैक्सिमम होता, और सोसाइटी होती तो वो उन्हों उसको चुनती जिससे समाज का कल्याण अधिकतम होता। और ये इतना इजी नहीं है कि हम किसी भी एक वस्तु को पिक कर लेते हैं और उससे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन या मैक्सिमम प्रॉफिट या मैक्सिमम वेलफेयर मिल जाएगा। इसमें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और उन्हीं दिक्कतों को, उन्हीं समस्याओं को हम आर्थिक समस्याएँ कहते हैं। अब हमको जानना होगा कि ये समस्याएँ जो हैं, ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स जो हैं, ये अराइज क्यों हो जाते हैं, कारण क्या है, क्यों हमें चुनना पड़ता है, क्यों हम सारे गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज नहीं कर सकते। तो देखिए, चुनने की समस्या इसलिए आती है, इसके तीन मुख्य कारण हो सकते हैं, होते हैं। सबसे पहला जो कारण है वो है अनलिमिटेड वांट्स। मनुष्य की जो इच्छाएँ हैं वो असीमित हैं। असीमित इच्छाओं के साथ एक मनुष्य जीवन जीता है, जिसकी वजह से उनको काफ़ी समस्याएँ आती हैं कि वो सारी समस्याओं को पूरा नहीं कर सकते। अगर हमारी समस्याएँ ही असीमित ना होके सीमित होती तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं होता। तो पहला कारण अनलिमिटेड वांट्स।
दूसरी समस्या की बात करें तो वो है लिमिटेड रिसोर्स। अनलिमिटेड वांट्स तो है ही, वो तो एक समस्या है। दूसरा है लिमिटेड रिसोर्स, साधन जिनका इस्तेमाल करके हम अपनी इच्छाओं को, ज़रूरतों को पूरा कर सकें, वो साधन सीमित हैं। देखें, अगर रिसोर्सेज भी अनलिमिटेड होते तब हमें इकोनॉमिक प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ता, लेकिन रिसोर्सेज जो हैं वो भी हमारे पास कैसे हैं तो सीमित हैं, इस वजह से भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलता है। और तीसरे प्रॉब्लम की बात करें, तीसरी समस्या जो है, ये तीसरा कारण जो है वो है ऑल्टरनेटिव यूजेस ऑफ रिसोर्सेज। जो संसाधन हैं उनका इस्तेमाल भी हम, एक ही साधन का इस्तेमाल हम ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट्स पर कर सकते हैं, ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट के इस्तेमाल पर कर सकते हैं, और इस वजह से समस्या देखने को मिलती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम की, कि हमने एक तो इच्छाएँ बहुत ज़्यादा हैं, दूसरा जिन इच्छाओं को हम पूरा कर सकते हैं साधनों से वो सीमित हैं, और वो साधनों का इस्तेमाल भी हम अलग-अलग वस्तुओं को खरीदने पर कर सकते हैं। और ये हो गया हमारा इकोनॉमिक प्रॉब्लम एंड उसके कॉजेस। अब हम लोगों को जानना है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हम किसे कहेंगे? तो देखिए, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक होती है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और दूसरी कैटेगरी की एक्टिविटीज़ कहलाती है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। अब सबसे पहले हम बात कर लें कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हम किसे कहेंगे और फिर हम बात करेंगे नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हम किसको कहेंगे। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का मतलब हो जा, हो गया वो सारी की सारी एक्टिविटीज़ जो की जाती है, it refers to all those activities All those activities which are related to, जो कि संबंधित होती है किससे, तो which are related to monetary gain, money के टर्म्स में फ़ायदा कमाने के लिए या मनी के तौर पर बेनिफिट के उद्देश्य से हम जितनी भी एक्टिविटीज़ करते हैं उन सारी एक्टिविटीज़ को इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं। वो सारी एक्टिविटीज़ जो रिलेटेड होती है मॉनेटरी गेन से, मतलब मनी के टर्म्स में फ़ायदे के लिए हम जिन भी एक्टिविटीज़ को करेंगे उनको हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं। और ये जो ऑल एक्टिविटीज़ हैं इनकी अगर हम बात करें तो हम कई तरह की एक्टिविटीज़ करते हैं जो पैसों से संबंधित होती है, और उन सारे के सारी एक्टिविटीज़ को हम कुछ कैटेगरीज में कैटेगराइज कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है प्रोडक्शन, उत्पादन, पहली एक्टिविटी जिसमें हम गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करते हैं टू गेट प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाने के लिए। दूसरी एक्टिविटी है कंजम्पशन की, जिसमें गुड्स एंड सर्विसेज का कंजम्पशन किया जाता है ताकि सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमम किया जा सके। तीसरी एक्टिविटी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाती है, इसमें एक्सचेंज आता है, जिसमें गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं इन टर्म्स ऑफ मनी। चौथी एक्टिविटी होती है डिस्ट्रीब्यूशन, जिसको कहते हैं वितरण। डिस्ट्रीब्यूशन की जो एक्टिविटी है इसमें हम उन एक्टिविटीज़ को इंक्लूड करते हैं जिसमें क्या होता है कि जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कंट्रीब्यूट करते हैं to the process of production, उनको उनके काम के बदले में हम पेमेंट देते हैं। तो इसमें हम जो पे करते हैं, जैसे लेबर को हम वेज देते हैं, कैपिटल को हम इंटरेस्ट देते हैं, लैंड को रेंट देते हैं, तो इस तरह से जो भी डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं वो मनी के टर्म्स में कर रहे हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन भी एक इम्पॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी है। एंड द नेक्स्ट और लास्ट is investment. Investment की जो एक्टिविटी है वो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाती है। और इस तरह से पाँच एक्टिविटीज़ मेन हैं जो कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहलाते हैं, और इन पाँचों में कहीं ना कहीं पैसे इंक्लूड किए जाते हैं। ये पाँचों एक्टिविटीज़ पैसे के टर्म्स में ही किए जाते हैं, या तो मॉनेटरी गेन के लिए, और कंजम्पशन में सिर्फ मॉनेटरी टर्म्स में पैसे के टर्म्स में गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करते हैं। तो ये हो गया हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, इनके बारे में आपको जानना है और याद रखना है। अब चलते हैं दूसरी एक्टिविटी के बारे में, जहाँ पर है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। तो देखिए, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का ये जस्ट उल्टा है। क्या थी इकोनॉमिक एक्टिविटी? तो all those activities which are related to monetary gain. तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का उल्टा होगा। तो ये वो सारी एक्टिविटीज़ होंगी जो रिलेटेड होती हैं, which are related to, which are not related to, which are not related to monetary gain. Money के टर्म्स में फ़ायदा नहीं कमाने के लिए या पैसे कमाने के उद्देश्य से हम जिन एक्टिविटीज़ को कर रहे हैं वो नॉन इकोनॉमिक है, लेकिन ह्यूमन सिर्फ वही एक्टिविटीज़ नहीं करते जिनसे उनको पैसों की प्राप्ति हो। ह्यूमन वो एक्टिविटीज़ भी करते हैं जिनमें उनको पैसे शामिल नहीं होते या पैसे वो नहीं कमाते हैं, बट फिर भी वो उस तरह की एक्टिविटीज़ को ह्यूमन करते हैं। अब वो किस तरह की एक्टिविटीज़ हो जाएंगी, तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आपके मेन एक्टिविटीज़ आ जाते हैं, जैसे कि किसी भी टीचर के द्वारा अपने बच्चों को पढ़ाना, जहाँ पर वो कोई पैसे चार्ज नहीं कर रहे, तो वो आपका नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। वही एक्टिविटी अगर टीचर स्कूल में या कॉलेज में पढ़ा रहे हैं तो उसके बदले में वो पैसे ले रहे हैं तो वो इकोनॉमिक है। तो नॉन इकोनॉमिक में वो काम कर रहे हैं लेकिन उनको मॉनेटरी टर्म्स में बेनिफिट नहीं हो रहा। सिर्फ यही नहीं, मदर्स जो अपने बच्चों के लिए खाना बनाती हैं वो हो गया। धार्मिक एक्टिविटीज़ हम करते हैं, पूजा पाठ करने की करना, पूजा वगैरह हम करते हैं। साथ ही साथ सोशल एक्टिविटीज़ किया जाता है जिसमें आप सामाजिक कार्य करते हैं, समाज के हित के लिए आप करते हैं, जिसमें आपको डायरेक्टली पैसे नहीं मिलते बट आप फिर भी आप करते हो, तो वो हो गया आपका सोशल एक्टिविटीज़। उसी तरह से आपकी हो ज-, हो गई चैरिटेबल एक्टिविटीज़, जिसमें आप किसी की मदद करते हैं, दान देते हैं, इस तरह की एक्टिविटीज़ आपकी चैरिटेबल एक्टिविटीज़ के अंदर आती हैं। नेक्स्ट is political activities. बहुत तरह की एक्टिविटीज़ आप करते हो जो पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स से रिलेटेड होती है बट उसमें आपको पैसे नहीं मिलते, जैसे प्रचार प्रसार में आप शामिल हो रहे हैं, रैली में शामिल हो रहे हैं, भाषण सुन रहे हैं बैठ करके, तो इस तरह की एक्टिविटीज़ आप कर रहे हो लेकिन आपको पैसे नहीं मिल रहे, तो ये तमाम एक्टिविटीज़ जो हैं ये आपकी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहलाती हैं। और भी कई तरह की एक्टिविटीज़ हैं, तो इन सारी एक्टिविटीज़ को हम इन कैटेगरीज में कैटेगराइज कर सकते हैं। और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो हम पैसे कमाने के उद्देश्य से करते हैं उन सारी एक्टिविटीज़ को हम इन पांच कैटेगरीज में कैटेगराइज कर सकते हैं। और इस तरह से हमारा जो टॉपिक था एक्टिविटीज़ को समझने का, जिसमें हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ समझ रहे थे, ये कंप्लीट होता है। और Economics का जो इंट्रोडक्शन था वो हमारा इसी के साथ फिनिश होता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टैटिस्टिक्स को इंट्रोड्यूस करना शुरू करेंगे, स्टैटिस्टिक्स का इंट्रोडक्शन शुरू करेंगे, जिसमें हम ओरिजिन ग्रोथ ऑफ स्टैटिस्टिक्स से शुरू करते हुए उसके लिमिटेशंस तक की बातें करेंगे। तो जो स्टैटिस्टिक्स का इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्टरी पार्ट होगा या जो इंट्रोडक्शन होगा वो हम अपने नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.